बाड़मेर जिले के गडरा रोड ब्लॉक के स्कूल टीचर का बच्चों के साथ मारपीट कर दी। रोते हुए बच्चों का वीडियो सामने आने के बाद शिक्षा विभाग ने टीचर को निलंबित कर दिया। जिला शिक्षा अधिकारी कृष्ण सिंह ने जांच रिपोर्ट और एबीसीईओ की अनुशंसा पर टीचर दादूराम को निलंबित कर उनका मुख्यालय ब्लॉक शिक्षा अधिकारी आडेल रखा गया है। दरअसल हायर सेकेंडरी स्कूल रावतसर में शनिवार को टीचर दादूराम स्कूल समय में सो रहा था। इस दौरान बाहर बच्चे शोरगुल कर रहे थे। इससे शिक्षक को गुस्सा आ गया। उसने बच्चों को डंडे से इतना पीटा कि कई बच्चों के तो खून निकल आया। एक नहीं बल्कि 26 बच्चों को एक साथ पीटा गया। बच्चों के चिल्लाने और रोने की आवाज़ सुनकर आसपास के लोग दौड़कर मौके पर पहुंचे तो सभी बच्चे रो रहे थे। पीठ पर घाव के निशान थे। बच्चों की आंखें रुक नहीं रही थी। असहनीय दर्द से बच्चे कांप रहे थे। इसका परिजनों ने रोते हुए बच्चों का वीडियो बनाया जो सोशल मीडिया पर सामने आया। मामले की गंभीरता को देखते हुए शिक्षा विभाग ने टीचर दादूराम को निलंबित कर दिया है। साथ ही घटना की जांच के लिए सीबीईओ के नेतृत्व में तीन पीईओ की जांच कमेटी बनाई गई है। जिला शिक्षा अधिकारी कृष्ण सिंह रानीगांव के मुताबिक सोशल मीडिया पर वीडियो सामने आने के बाद प्रथम दृष्टया जांच करवाई गई। इसके बाद टीचर दादूराम को निलंबित कर दिया गया है। मामले की विभागीय जांच के लिए गडरा रोड सीबीईओ के नेतृत्व में एक कमेटी गठित की गई है। टीचर का मुख्यालय ब्लॉक शिक्षा अधिकारी आडेल पंचायत समिति किया गया है। बाड़मेर जिला संवाददाता लक्ष्मण चौधरी की रिपोर्ट।